अप्तग का कॉंसॉलिडेटरड शुद्ध लाभ जून 2023 की तिमाही में 179.44% बढ़ा, बिकरी 119.25% बढ़ी। ब्रिटानिया इंड़स्ट्रीज का कॉंसॉलिडेटरड शुद्ध लाभ जून 2023 की तिमाही में 35.59% बढ़ा, बिकरी 8.65% बढ़ी। बैंक आफ बड़ोदा का Consolidated शुद्ध लाभ जून 2023 की तिमाही में 129.03% बढ़ा, I 49.68% बढ़ी EFL India का Consolidated शुद्ध लाभ जून 2023 की तिमाही में 21.36% बढ़ा, विक्री 17.01% बढ़ी EFL Apollo Tubes का Consolidated शुद्ध लाभ जून 2023 की तिमाही में 6.45% बढ़ा, विक्री 31.97% बढ़ी Tata Investment Corporation का शुद्ध मुनाफा जून 2023 की तिमाही में 63.23% बढ़ा, विक्री 48.80% बढ़ी बालकृष्ण इंडस्ट्रीज का Consolidated शुद्ध लाभ जून 2023 की तिमाही में 8.12% बढ़ा, विक्री में 17.56% की तिमाही में 41.88% बढ़ा, विक्री 32.53% बढ़ी गुजरात फ्लोरो केमिकल्स के शुद्ध लाभ में जून 2023 की तिमाही में 34.32% की गिरावट, विक्री में 9.35% की गिरावट Everest Industries के Consolidated शुद्ध लाभ में जून 2023 की तिमाही में 17.08% की गिरावट, विक्री 6.98% बढ़ी एक्सिसकैड्स टेकनोलोजीज ने जून 2023 की तिमाही में 5.61 करोड रुपए का Consolidated शुद्ध लाभ दर्ज किया, जबकि जून 2022 को समाप्त तिमाही के दौरान 31.80 करोड रुपए का शुद्ध घाटा हुआ था, विक्री में 16.56% की व्रिध्धी हुई IDFC का शुद्ध लाभ जून 2023 की तिमाही में 4.56% बढ़ा, विक्री 20.88% बढ़ी Central Depository Services, इंडिया का Consolidated शुद्ध लाभ जून 2023 की तिमाही में 27.33% बढ़ा, विक्री 6.78% बढ़ी Gloster के शुद्ध लाभ में जून 2023 की तिमाही में 47.72% की गिरावट, विक्री में 9.50% की गिरावट Fortis Health Care का शुद्ध लाभ जून 2023 की तिमाही में 8.58% बढ़ी, विक्री 11.40% बढ़ी मेघमनी फाइन कैम का शुद्ध लाभ जून 2023 की तिमाही में 70.77% गिरावट, विक्री में 14.63% की गिरावट IFGL Refractories का Consolidated शुद्ध लाभ जून 2023 की तिमाही में 103.51% बढ़ा, विक्री 17.96% बढ़ी गुल्षन पॉलियोल्स का Consolidated शुद्ध लाभ जून 2023 की तिमाही में 57.02% गिरावट, विक्री 8.62% बढ़ी बल्रामपुर चीनी मिल्स का शुद्ध लाभ जून 2023 की तिमाही में 493.78% बढ़ा, विक्री 28.66% बढ़ी गुजरात अंबुजा एक्सपोर्ट्स का Consolidated शुद्ध लाभ जून 2023 की तिमाही में 38.13% गिरावट, विक्री में 8.63% की गिरावट आई रेन इंडस्ट्रीज के Consolidated शुद्ध लाभ में जून 2023 की तिमाही में 75.22% की गिरावट, विक्री में 16.49% की गिरावट फाइनोटेक्स केमिकल का शुद्ध लाभ जून 2023 की तिमाही में 29.89% बढ़ा, विक्री में 2.61% की गिरावट पराग मिल्क फूर्ड्स का शुद्ध लाभ जून 2023 की तिमाही में 108.98% बढ़ा, विक्री 8.49% बढ़ी रेपको होम फाइनेंस का शुद्ध लाभ जून 2023 की तिमाही में 29.82% बढ़ा, विक्री 20.56% बढ़ी गती ने जून 2023 की तिमाही में 1.67 करोड रुपए का शुद्ध घाटा दर्स किया, जबकि जून 2022 को समाप्त तिमाही के दौरान 4.23 करोड रुपए का शुद्ध लाभ हुआ था, विक्री में 1.12% की गिरावट आई पंजाब एंड सिंध बैंक के स्टैंड अलोन शुद्ध लाभ में जून 2023 की तिमाही में 25.42% की गिरावट आई 28.62% बढ़ी मुर्पेन लैबोरेटरीज का कॉन्सोलिडेटेड शुद्ध लाभ जून 2023 की तिमाही में 169.86% बढ़ा, विक्री 32.62% बढ़ी शुपिंग कॉर्पोरेशन ओफ इंडिया का कॉन्सोलिडेटेड शुद्ध लाभ जून 2023 की तिमाही में 57.11% बढ़ा, विक्री में 17.92% की गिरावट उशा मार्टिन का कॉन्सोलिडेटेड शुद्ध लाभ जून 2023 की तिमाही में 22.68% बढ़ा, विक्री 7.34% बढ़ी जयप्रकाश एसोसियेट्स ने जून दो हजार तेईस की तिमाही में 180.08 करोड रुपए का कॉंसोलेडेटिड शुद्ध घाटा दर्स किया जबकि जून 2022 को समाप्त तिमाही के दौरान 376.07 करोड रुपए का शुद्ध घाटा हुआ था बिक्री में 13.89 की गिरावट आए थैंक यू फॉर वाचिंग प्लीज लाइक, शेर एंड सब्सक्राइब टेन शेर्स